वालो निट के पुराणियों तो दोस्तों उमीद करता हूँ सबके प्रपेशों विल्कुल सॉलिड चल रही होगी तो मेरे पे काफ़ी टाइम से बच्चे कहा रहे थे कि भीया थोड़ा अनलाइस करके यह पताओ कि बायलोजी में कौन से चैप्टर सबसे जाद है किसकी कितनी वेटेज है कौन से चैप्टर हमें सबसे पहले पढ़ने चाहिए हो जाए ठीक है तो पूरा इस वीडियो में उसके बारे में शेर करेंगे तो पहले आप लोग वना चैवन चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सुप्सक्राइब करें वीडियो ची लगए तो लाइक जरूर करना और जो जो इंस्टाग्राम चलाते हैं वो इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करना और काफी लोग होते हैं जिने confusion होती है regarding need और क्या कहते हैं कैसे preparation करें समझ नहीं आता guidance चाहिए होती है तो आप लोग मुझे बोलो application पर फॉलो कर सकते हैं लिंक में description में दे दूँगा आप लोग वहां से download कर सकते हैं उसमें अविरल कुमार सर्च कर सकते हैं और वहां पर अपनी video call one to one video call session book कर सकते हैं जहां हम लोग आपस में बात कर सकते हैं और कोई भी doubt हो आपका वो clear कर सकते हैं तो start करते हैं पहले 11 का में बात करूँ तो सबसे इंपोर्टेंट है वो human physiology है पूरी पूरी human physiology आपके 14 से 15 यानि 14 to 15 questions आते हैं आपके human physiology से उसके बाद जो सबसे important cell unit, cell वाली जो unit है जिसमें आपकी cell unit of life, biomolecules, cell cycle and cell division आता है उसमें से आपके 7 to 8 questions आते हैं आप लोग एक copy और pen में ले लिजए जिसमें सारी weightage लिख लिजए क्योंकि यह मैंने पूरे एक दो गंटे बैट के पूरे analyzation करिया previous year पूरा देखे कि कौन से chapter कितने ज्यादा important है तो सबसे पहले human physiology से 14 to 15 questions, cell unit से 7 to 8 questions उसके बाद आप लोग biological classification biological classification बहुत easy है और मैंने यह देखा कि maximum जितने questions आए जाए सारे डिसारे NCIT की lining, line पूरी पूरी line उठा उठा के question पूछे हैं तो 3 से 4, 3 to 4 questions are from biological classification classification उसके बाद morphology in flowering plants से 4 से 5 questions ठीक है 4 to 5 questions थे आप मान के चलिए 4 to 5 questions आते हैं morphology in flowering plants और animal kingdom से 3 से 4 questions और उसके बाद आपकी पूरी plant physiology plant physiology से आपके 5 से 7 questions थे 5 to 7 questions आपके आ सकते chances होते हैं कि plant physiology से आए उसके बाद biological class लिविंग वर्ल्ड से एक या दो question 1 और 2 question, plant kingdom से 2 या 3 question, 2 या 3 question थे और anatomy in flowering plant से 2 question structural organization in animal safety 2 question थे ठीक है तो उमीद करतो हूँ आप लोगो को समझ में आगा कि 11 में सबसे ज्यादा weightage कहों से chapters की है, कहों से chapters से कितने question आने के chances रहते हैं अब वहीं चलते हैं 12th के portion में ठीक है, 12th में सबसे जो important है आप तो पूरा मान के चलिए कि principal inheritance and variation से 3 से 4 question आते हैं और वही molecular basis of inheritance से 4 से 5 question यह दोनों chapters बहुत important है इसके बाद जो second most important आती है वो bio technology की unit आती है आप यह मान के चलिए bio technology की unit से 4 से 5, 4 to 5 questions आने के chances रहते हैं bio technology से उसके बाद sexual reproduction in flowering plant से 3 to 4 questions और human reproduction से 3 questions reproductive health से 3 questions maximum यह मैं वो analyzation बता रहा हूँ कि इतने questions आते हैं लगबग लगबग एक दो ऊपर नीचे होता है maximum chances यह रहती है कि जैसे मैंने आपको बताया कि human reproduction से 3 questions आते हैं तो यह पैने पुछा कि हर साल maximum उस chapter से 3 questions ही पूछे जा रहे हैं तो यह chances यह सकते हैं कि इसमें इतना है तो आगे भी इतना है यानि importance देखी है उस chapter की कितनी है आप और फिर उसके बाद reproductive health से 3 questions, evolution से 2 questions आते हैं human health and disease से 2 या 3 questions आते हैं, strategies for enhancement in food production से 1 या 2, microbes in human welfare से 1 या 2 और ecology पूरी unit से 6 या 7 questions आते हैं और आप इसमें से सबसे जो 11 और 12 जो combine करें तो सबसे ज़्यादा weightage आपकी human physiology की है, फिर cell unit की है, फिर आपकी genetics की हो गई, उसके बाद आपके bio technology हो गई, फिर उसके बाद biological classification, morphology in flowering plant, तो आप लोग एक बार ये सब चीजे पूरा लिख लेना कि कौन से chapter से कितना weightage रहता है, और उसके बाद आप लोग पहले उन chapter को पूरा solid कर लेना, क्योंकि आपको ये देखना है, maximum question जहां से बन रहे हैं, वो chapter जब आपके solid हो जाएंगे एक बार, वो chapter आपको अच्छे से हो जाएंगे, उसके बाद चोटे-चोटे chapter जैसे एक एक दो-दो question आता है, वो आप लोग कर सकते हैं, बट जिससे सबसे ज़्यादा पूछा जाना है, जैसे for example, human physiology, आप लोगों की human physiology इतनी strong होनी चाहिए, इतनी strong होनी चाहिए कि आप लोगों के पूरे के है, तो उमीद करता हूँ, यह helpful रही होगी वीडियो क्योंकि यह analyzation last to come से कम मैंने 15 years के question paper उठाए, फिर उसके बाद जाके मैंने analyzation बनाया, उमीद है, आप लोगों के लिए काफी helpful रहेगा, और अगा वीडियो अच्छी लगे, like, share, subscribe करना, और जो लोग unacademy plus में लेना चाहते हैं, subscription वो ले सकते हैं, क्योंकि 10 अगस से मेरी classes Animal Kingdom पे, जहाँ पे मैं सिर्फ NCRT focus रखूँगा, और वहाँ से आप लोगों को थोड़ा सा वाइट पढ़ाते हुए, tricks के साथ पूरा chapter complete करा हूँगा, तो आप लोग join कर सकते हैं, unacademy link नीचे description में है, और आप लोग subscription ले सकते हैं, वहाँ पे आप लोगों को teachers live पढ़ाएंगे, यानि जैसे मैं भी आपके पास बैटा हूँ, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आपको कुछ समझ नहीं आएगा, तो आप मेरे को वही पे pink कर सकते हैं, कि भीया दुबारा समझाईए, तो ऐसे ही वहाँ पे हर subject क teacher आप लोगों को life पढ़ाएंगे, आपको test series भी provide होगी, notes प्रवाइड होगी, और हर fourth class आपको doubts classes होगी, तो बहुत अच्छा offer आप लोगों को provide कर रही है, और उसके बाद आप लोगों को 10% off मिलेगा, अगर आप लोग crowd use करेंगे, अवरे ब्लोक्स में आप नीचे link दे द आप लोगों को पसंद आई और आपके लिए helpful होगी for need 2020 preparation, तो चलिए फिर मिलतें next video में